Good morning everyone. So इस वीडियो में हम देखेंगे जो मेंस के लिए अभी स्टूडेंट्स तैयारी कर रहे हैं कि उनको क्या-क्या वीडियो कंटेंट जो है वो देखना चाहिए आने वाले मेंस के लिए। सी वीडियो कंटेंट का फ़ायदा ये होता है कि आप इसे खाना खाते हुए देख सकते हैं, कोई और एक्टिविटी कर रहे होते हैं तब भी देख सकते हैं। इससे होता है क्या, नॉलेज आपकी इंक्रीज हो जाती है और जो आपका जो टाइम होता है जो अदरवाइज वेस्ट हो जाता है कुछ और चीज़ देखने में, उसको आप अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम कुछ चीज़ें ऐसी देखेंगे जिसको आप मल्टीपल टाइम्स भी देख सकते हैं, ताकि मेंस में चाहे वो पेपर नंबर 1 हो, 2 हो, 3 हो, इवन पेपर नंबर 4 एथिक्स हो, वहाँ पर आपको हेल्प मिलेगी अगर आप ये सीरीज, ये जो डिस्कशंस हैं इनको देखते हैं। और ये जो पर्टिकुलर डिस्कशंस हैं ये आपको यूट्यूब के ऊपर भी मिल जाएंगी, जो मूवीज़ हैं आपको यूट्यूब के ऊपर भी मिल जाएंगी। कहीं ना कहीं आपको मेन्स में ये हेल्प करेंगे। मेंस के अंदर एक्स्ट्रा मार्क्स लेने के लिए मैंने खुद भी इन सब मूवीज़, इन सब डिस्कशंस को देखा था और कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि इनकी वजह से जो मेरा आंसर था उसमें जो क्वालिटी थी वो कहीं ना कहीं एनहेंस हुई थी और जो मार्क्स थे वो इंप्रूव हुए थे। सबसे पहले तो आपको देखना है राज्यसभा की डिस्कशंस। देखिए राज्यसभा की डिस्कशंस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेंस के पर्सपेक्टिव से। इवन prelims के लिए भी मैंने आपको रेकमेंड किया था, इसको देख सकते हैं, क्योंकि शुरुआती दौर से अगर आप इसको देखते हुए आ रहे हैं तो आपका एक ओपिनियन जो है वेरियस इश्यूज, चाहे वो फार्म बिल हो या फिर क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम हो, पुलिस रिफॉर्म्स हो, इनको लेकर अच्छा आपका डेवलप हो जाता है। क्योंकि आप देख ही रहे हैं कि काफ़ी सारे जो एक्सपर्ट्स होते हैं यहाँ पे आते हैं। अगर कंपेयर टू अदर चैनल्स देखें, वहां पर जो डिस्कशंस होती हैं टू एन एक्सटेंट मुझे लगता है वो सुपरफ्लुअस नेचर की होती हैं। एक तो टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो कि इतने इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं और दूसरी तरफ जो एक्सपर्ट्स भी होते हैं वो उतने केपेबल नहीं होते। लेकिन राज्यसभा के ऊपर जो एक्सपर्ट्स आते हैं, एडवोकेट से लेके जर्नलिस्ट से लेके जो पॉलिटिशियंस भी आते हैं, काफ़ी एजुकेटेड लोग जो हैं उनको बुलाया जाता है, ऐसे लोगों को बुलाया जाता है जो कि डोमेन एक्सपर्ट्स होते हैं। और यहाँ पे जो पॉइंटर्स आपको दिए जाते हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। वही चीज़ आपको मेन्स में भी हेल्प करती है लिखने के लिए और इवन जब इंटरव्यू में भी पूछा जाता है वहां पर भी हेल्प करती है। और ऐसा भी हो सकता है, इट इज हाईली लाइकली कि राज्यसभा में कोई एक पर्टिकुलर पर्सनैलिटी जो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिले किसी डिस्कशन में और वो आपके इंटरव्यू बोर्ड के अंदर भी बैठी हो। तो ऐसा भी जो पॉसिबिलिटी है आप उसको नेगेट नहीं कर सकते। तो राज्यसभा की डिस्कशन को जब भी आपको टाइम मिले आप जरूर देखिएगा और टॉपिक वाइज अगर आप इसके नोट्स बना पाए तो जरूर बनाइएगा। मैंने तो prelims exam से ही इसके नोट्स बनाने शुरू कर दिए थे और मुझे उस नोट्स ने मेंस में काफी हेल्प किया और इवन मेंस के टाइम पर भी मैंने इन डिस्कशंस को देखना कंटिन्यू रखा था, छोड़ा नहीं था। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मेंस के हिसाब से जो टॉपिक्स होते हैं वही इसमें डिस्कस किए जाते हैं। ये कहूंगा कि 90% टॉपिक्स आपके एग्जाम के लिए रेलिवेंट होते हैं, 10% ऐसे होंगे जिनको आप छोड़ सकते हैं, आपको देखते ही पता चल जाएगा कि ये एग्जाम के लिए रेलिवेंट नहीं है, उस चीज को आप छोड़ के आगे बढ़ सकते हैं। तो राज्यसभा की जो डिबेट्स हैं उनको बिल्कुल फोकस के साथ देखिएगा और नोट्स अपने जरूर बनाइएगा ताकि जो चीजें आप देख रहे हैं वो आप भूले ना।
नेक्स्ट मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, तो प्रधानमंत्री की जो सीरीज़ है ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैंने भी 2 से 3 बार इसको देखा था। इसमें बेसिकली आपको जो इंडिया पोस्ट इंडिपेंडेंस का जो 1947 के बाद का पूरा डेवलपमेंट है उसके बारे में चीज़ें बताई गई हैं कि कैसे जो वल्लभ भाई पटेल थे उन्होंने वेरियस जो देशी रियासतें थी उनको मिलाकर इंडिया एज ए कंट्री को खड़ा किया। इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगी, कौन कौन सी कंट्रीज को इंटीग्रेट करने में सबसे ज़्यादा दिक्कत हुई, जे एंड के के केस के बारे में पता चलेगा आपको, भोपाल के केस के बारे में, जूनागढ़ के केस के बारे में, हैदराबाद के केस के बारे में आपको पता चलेगा इसके अंदर। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा जो इमरजेंसी का पीरियड था उसके बारे में और 1991 के जो एलपीजी रिफॉर्म से, इस तरीके के काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो हैं अराउंड 25 से 30 इसके अंदर लेक्चर्स हैं जो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। इसका आई थिंक सेकंड पार्ट भी आ चुका है, मैंने नहीं देखा है इसको, तो आई थिंक करंट इश्यूज जो है जैसे करप्शन वगैरह इसके अंदर डिस्कस किए हुए हैं, तो ये आप देख लीजिएगा। अगर आपको लगता है कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा है तो इसे देख लीजिएगा, अदरवाइज क्योंकि मैंने नहीं देखा इसके बारे में मैं आपको ज़्यादा बता नहीं सकता हूँ। लेकिन जो इसका फर्स्ट पार्ट है ये काफ़ी अच्छा है, इसमें से हम नोट्स बना सकते हैं और मैप्स खास तौर पर काफ़ी अच्छे इसके अंदर दिए गए। 1947 के आसपास के जो मैप्स थे वो काफ़ी अच्छे इसके अंदर आपको दिखाए हुए हैं, तो उसको भी स्निप करके आप अपने नोट्स के अंदर लगा सकते हैं अगर आप ऑनलाइन सॉफ्टवेयर के थ्रू नोट्स बनाते हैं। तो यहाँ पे राज्यसभा को और सेकंड प्रधानमंत्री को आप जरूर देख लीजिएगा मेंस की सीरीज के लिए। देन भारत एक खोज काफ़ी इंपॉर्टेंट है सीरीज, ये आपको एंशिएंट और मिडिवल इंडिया की एक अच्छी पिक्चर जो है वो आपको दिखाती है, आपको एक फेयर आइडिया लग जाता है एंशिएंट इंडिया के बारे में, हमारी सभ्यता के बारे में, कल्चर के जो क्वेश्चंस होते हैं उसमें आपको सॉल्व करने में काफ़ी आसानी होने वाली है, और मिडिवल इंडिया के बारे में लेक्चर्स काफ़ी सारे हैं इसके अंदर, लेकिन सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है, तो आप इसे बीच बीच में से देख सकते हैं। जहां भी आपको लगता है कि अननेसेसरी चीज़ है, उसे आपके एग्जाम के हिसाब से अननेसेसरी है, उसे आप स्किप कर सकते हैं। तो भारत एक खोज भी काफ़ी इंपॉर्टेंट सीरीज है prelims as well as mains के लिए, क्योंकि अभी आप मेंस के लिए तैयारी कर रहे हैं तो देखिएगा इसको भी ज़रूर। देन नेक्स्ट गांधी मूवी के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया, तो मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री के लिए अगर आपको वेरियस इवेंट्स जैसे कि सॉल्ट मूवमेंट, दांडी मार्च से लेकर अगर आपको आपका जो नेशनल मूवमेंट था, इंडियन नेशनल मूवमेंट और क्विट इंडिया मूवमेंट, इन सब के बारे में एक अच्छी जानकारी चाहिए तो आई थिंक 3 घंटे की ये मूवी है, इसको आप देख सकते हैं। जब भी आप लंच कर रहे होते हैं, डिनर कर रहे होते हैं, धीरे धीरे इसको आधा आधा घंटा करके आप देख सकते हैं। It's a very nice movie. आपको काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री की नॉलेज मिलेगी जो शायद आपको बुक से ना मिल पाए। देखिए बुक्स में काफ़ी सारी चीज़ें दे रखी होती है, इतनी सारी चीज़ें होती हैं जो शायद मूवीज़ के अंदर भी ना दे रखी हो, लेकिन मूवीज से फायदा क्या होता है, मूवीज से मेमोरी जो है वो आपकी क्रिएट हो जाती है। जब भी किसी चीज़ का आप वीडियो देखते हैं, पिक्चर देखते हैं, तो उसकी मेमोरी लॉन्ग टर्म आपके दिमाग में बन जाती है। और एग्जाम के टाइम पर भी अगर वो एक पिक्चर आपको ध्यान में आ जाती है तो आप उसका आंसर जो है ईजिली लिख पाते हैं। तो गांधी मूवी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, देख सकते हैं इसको भी।
देन अनदर मूवी जो कि revolutionary activities modern Indian history के लिए ये भी, तो मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री के लिए द लेजेंड ऑफ भगत सिंह देख सकते हैं, जो रेवोल्यूशनरी डेवलपमेंट हुई थी हमारे यहाँ पर, अ, नाइनटीन ट्वेंटीज़ के आसपास, इसके बारे में पूरी यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी हुई है इस मूवी के अंदर। वेरियस इवेंट्स, चौरी चौरा से लेकर आपकी जो रॉबरी हुई थी काकोरी रॉबरी, उसके बारे में अच्छी खासी इंफॉर्मेशन जो है वो आपको मूवी में देखने को मिल जाएगी। किस तरीके से रॉलेट एक्ट आया था, किस तरीके से गांधी इरविन पैक्ट हुआ था और इसके क्या क्या इंपैक्ट थे, ये भी आप एक ड्रामेटिक फॉर्म में इस मूवी में देख सकते हैं। और क्योंकि ड्रामेटिक फॉर्म में यहाँ आपको सब चीज़ें दिखाई जाती हैं तो चीज़ें आपको लंबे टाइम तक याद भी रहती हैं। तो ये मूवी भी आप मेन्स के पर्सपेक्टिव से देख सकते हैं, इवन prelims के पर्सपेक्टिव से भी इसे देखा जा सकता है। अब जो नेक्स्ट चीज़ है वो है, ये सिर्फ मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता है कि जो वर्ल्ड हिस्ट्री है, वर्ल्ड हिस्ट्री में वर्ल्ड वॉर वन हो, वर्ल्ड वॉर टू हो, काफ़ी सारे ऐसे इवेंट्स हैं जो कि आपसे पूछे जा सकते हैं। ज़्यादा इस एरिया पे, क्योंकि जो आपकी वर्ल्ड हिस्ट्री होती है इस पे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते, तो इसलिए ज़्यादा टाइम मत लगाइएगा। पूरी की पूरी बुक्स लिखी गई हैं इसके ऊपर, आपको हज़ारों मूवी देखने को मिल जाएंगी इसके ऊपर। इतना टाइम हमारे पास है नहीं, क्योंकि कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि ज़्यादा इस पे अगर आप टाइम लगा देंगे तो बाकी के सब्जेक्ट्स आपके रह जाएंगे। तो यहाँ पे एक या दो मूवीज़ आप देख सकते हैं, एक या दो कोई बीबीसी की या फिर डिस्कवरी की कोई सीरीज़ जो है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। मैंने भी रैंडम यूट्यूब के ऊपर वर्ल्ड वॉर के ऊपर मूवीज़ देखी थी ताकि मुझे पता चल जाए एलाइड पावर्स कौन सी थी, एक्सिस पावर कौन कौन सी थी, क्या क्या इश्यूज थे, ये पूरा वर्ल्ड वॉर जो शुरुआत हुई थी वो कैसे हुई थी, जर्मनी ने क्या क्या डेवलपमेंट्स करी थी, you boats कैसे बनी थी, ये सब चीज़ों के बारे में आपको नॉलेज मिल जाएंगी। तो बेसिक नॉलेज काफ़ी है, बहुत ज़्यादा इसमें मत घुसिएगा क्योंकि यहाँ पे मटेरियल बहुत ज़्यादा है लेकिन एग्जाम में उतना ज़्यादा पूछा नहीं जाता है। तो जो आप वर्ल्ड हिस्ट्री करेंगे उसके ऊपर ज़्यादा टाइम मत लगाइएगा, मेन मेन चीज़ें देख लीजिएगा। अब हम चलते हैं पेपर नंबर फोर के ऊपर। देखिए पेपर नंबर फोर काफ़ी अनएक्सपेक्टेड सा पेपर होता है, लेकिन ऐसा पेपर होता है जिसके अंदर सबसे कम आपको तैयारी की जरूरत होती है, क्योंकि अगर आपके बिहेवियर के अंदर कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं तो आंसर लिखना आपके लिए काफी आसान हो जाता है। ज्यादा चीजें बुक्स में दी नहीं होती हैं इसको लेकर, ठीक है। कुछ डेफिनेशंस, ऑथर्स के जो नाम होंगे, फिलोसोफर्स के नाम होंगे, वो तो ऑफकोर्स आपको देखने पड़ेंगे, लेकिन डिसीजन जो होता है वो आपको कोई बुक दिखा नहीं सकते, कोई सिखा नहीं सकते कि इस पर्टिकुलर सिचुएशन के अंदर एज अ सिविल सर्वेंट आप कौन सा डिसीजन लेंगे। तो यहाँ पे हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के लेक्चर्स हैं जो आप देख सकते हैं, काफी बड़े-बड़े दो-दो तीन-तीन घंटे के लेक्चर्स भी हैं इसके अंदर, यूट्यूब के ऊपर दिया गया है। तो सिलेबस के हिसाब से जो चीजें इंपॉर्टेंट है उसी को देखिएगा, और यहाँ पे बेसिक आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है वो डेवलप करने में ये लेक्चर्स आपकी हेल्प करेंगे कि क्या आपको डिसीजन किस सिचुएशन में लेना चाहिए, किस किस तरीके के जो प्रॉब्लम्स होती हैं जब आपको एक डिसीजन लेना होता है, किस किस तरीके की डाइकोटमीज आपके सामने आती हैं जहां आपको एक्स और वाई सिचुएशन के बीच में चूज करने में सबसे ज्यादा परेशानी होती है। ये आपको ये लेक्चर्स काफी अच्छे से सिखाएंगे। तो इन लेक्चर्स को भी आप यूट्यूब के ऊपर देख सकते हैं, नहीं तो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की वेबसाइट के ऊपर भी ये पर्टिकुलर लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे।
तो क्या क्या देखना है आपको, सबसे जरूरी देखिए उसी हिसाब से चलिएगा, सबसे ज्यादा टाइम जो आपको देना है वो राज्यसभा की डिस्कशन में देना है, क्योंकि इस पर्टिकुलर वीडियो सीरीज कह लीजिए आप इसको, आप इसको सीरियल कह लीजिए, आप इसको डिबेट डिस्कशन कह लीजिए, इस पर्टिकुलर डिस्कशन को कोई दूसरी मूवी, कोई बुक कुछ भी रिप्लेस नहीं कर सकता है, क्योंकि यहाँ पर थर्टी मिनट्स के अंदर आपको मल्टीपल एक्सपर्ट्स जो होते हैं उनके यहाँ पे पॉइंट ऑफ व्यूज एक पर्टिकुलर एरिया के ऊपर सुनने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे बहुत से स्टूडेंट पूछते हैं कि मेन्स के लिए कौन सा मटीरियल मैं फॉलो करूं, तो जो आपने चीजें स्टैटिक पेपर के लिए पढ़ी है वही पढ़िए, न्यूज़पेपर को पढ़िए, ज्यादा मटेरियल के पीछे मत भागिए, और जो राज्यसभा की डिबेट्स हैं इनको बिल्कुल ध्यान से सुनिए। तो राज्यसभा की डिबेट्स मैं बार बार एम्फोसाइज करके कह रहा हूं कि इसको जरूर देखिएगा और नोट्स अपने जरूर बनाइएगा। प्रधानमंत्री की सीरीज काफी इंपॉर्टेंट है इंडिया आफ्टर इंडिपेंडेंस के लिए, एंशिएंट और मिडीवल पीरियड के लिए आप भारत एक खोज जो है वो देख सकते हैं। कल्चरल जो पीरियड है हमारा, कल्चरल जो सेक्शन है हमारा, इससे पूरा हो जाएगा। इसके अलावा गांधी जो है, यहाँ पे आप जो हमारा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री है उसको देख सकते हैं along with the revolutionary part of the movement. और फिर आपका जो वर्ल्ड हिस्ट्री है उसके लिए भी कुछ आप टाइम, अ, वर्ल्ड वॉर वन टू को यहाँ पे देख सकते हैं डिस्कवरी के ऊपर। एथिक्स पोर्शन के लिए हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के लेक्चर्स को देखा जा सकता है। तो ये सब चीजें आप कर सकते हैं अपनी मेंस की प्रिपरेशन के लिए। आपका जो भी टाइम अदरवाइज वेस्ट होता है ट्रैवलिंग के टाइम पे, जब आपके पास कुछ करने के लिए नहीं होता, या फिर ड्यूरिंग लंच डिनर, आप इन सब चीजों को उस टाइम को यूटिलाइज कर सकते हैं, ताकि जब बाद में बुक्स आप पढ़ेंगे, बुक्स पढ़ते हुए आपकी जो अंडरस्टैंडिंग लेवल है वो बेटर हो जाए, क्योंकि आपने पहले से ही अपना जो बेस होगा वो यहाँ पे प्रिपेयर कर रखा होगा। चलिए, अगर आपको लगता है इसके अलावा और भी कुछ ऐसी चीजें हैं तो आप उसे कमेंट सेक्शन में नीचे लिख सकते हैं। इसके अलावा और भी कुछ मेंस के कंसर्निंग आपके डाउट्स हैं तो आप मुझसे टेलीग्राम पे पूछ सकते हैं, या फिर इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं कि इस पर्टिकुलर चीज को लेकर आपको डाउट है और आप चाहते हैं कि उसको सोल्व किया जाए, वो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। Thanks for watching, have a nice day.